नमस्कार मेरे चैनल में आपका स्वागत है और आज हम आपको बताएंगे सेटर में गठ्थी डालना कोई भी सेटर बनाते हैं तब से मेंची उसका गठ्थी डालना हमें आना चाहिए तो उसके लिए हमने उन लिए है और सलाई लिया है गठ्थी लगाने के लिए हमने उन को डबल कर लिया है जब भी नीचे की गठ्थी डाले हमें उन को डबल ही कर लेना चाहिए यूकि नीचे की गठ्थी हमारी मजबूत होना चाहिए पूरा सेटर के भार उस पर रहता है और खिचाओ जादा पड़ता है इसलिए उन को हमें डबल कर लेना चाहिए या न्म फिर तीन बार लिए दू तो होना ही चाहिए तो हमने उनको डबल कर लिया है और इसमे गट्टी लागा दी है अब हम फंद्र庫ंद के लिए यह फंद्र जालने के लिए और जो यह भाग निकला है इसे हम चिटट की सिलाई में अंदर कर लेते हैं उसमें सिलाई में आ जाता है तो अब हम गठी लगाएंगे यह जो डबल भाग है उनका इसे हम राइट साइड मिलेंगे और इस तरीके से हमें मोड़ना है देखिए हम ऐसे पंदा उठाएंगे और इस तरीके से सलाई में डालेंगे और जो सिंगल पंदा है इसे इस तरीके से डालते हुए फिर से हम इस पंदे को डालेंगे और खीच लेंगे इस तरीके से ये फंदा हमारा बनके तयार हुएगा मैं आपको फिर से बताऊंगी इस तरीके से हम फंदे को डालेंगे फिर इधर से ये फंदा हम डालेंगे और फिर बीज से इसे हम निकालेंगे और इसे थोड़ा से टाइट कर देंगे इसे फंदा हमारा धीलान पड़े इस तरीके से लेंगे और ये फंदा इसमें डालेंगे और इसे फिर से उपर से उतार देंगे इसे टायट कर देंगे इस तरीके से जितने भी फंदे आपको डालने हैं आप फंदे डाल सकते हैं ये फंदे डालने का सबसे आसान तरीका है जो मैं आपको बता रहे हूं देखे इस तरीके से फंदे को डालना है दस से डाला और ऊपर से इसे हम खिंच लेंगे आज आजीजिशी तरीके से पुरा खंदध टाल कर हम त्यार करेंगे जितने भी हमें खंदध डालना हो बड़ा या चोटा फंद रस法 टर जैसे हमबनाना है उसी हिसाब से हमें खंद डालना और एक बात हमें और ध्यान रखना है, कि जब भी हम फंदे डालते हैं या फिर बाउडर बनाते हैं, तो हमें सलाई पतली डेनी चाहिए, इस तरीके की, और जो हमारा बाउडर बिनकर तयार हजाता है, तो उससे एक या दो नंबर मोटी सलाई हम लेकर सेटर बनाते हैं, तो ह में गठटी को भी पतली शलाई में डालने की छाहिए इस तरीके से हाटे को कुरे पसंद को डाल लेंगे इस त्रीके से इस से गठी लर तायर कर लीए मैं नियुक्त अच एको पुरिंसे आ मैं इसी तरीकी के नए नए वीडियो आपको देती रहूँगी लाइक कीजिए शेर कीजिए फिर एक नए वीडियो के साथ आपसे फिर से मुलाकात होगी तब तक के लिए धन्यवाद